आपको बता दें, Rajiv Gandhi Foundation पर एक्शन के बाद BJP ने निशाना साधा है। दिवाली के शुभ अवसर पर भ्रष्टाचार पर कुठाराघात किया गया है। देखिए, Rajiv Gandhi Foundation ने चीन से फंड लिया था, BJP ने निशाना साधते हुए बातें कही। संबित पात्रा का कहना है, कांग्रेस ने चीन से डोनेशन ली, कई पीएसयू से भी Rajiv Gandhi Foundation में पैसा जाता था। sonia gandhi फाउंडेशन की चेयरपर्सन है, जबकि राहुल और प्रियंका ट्रस्टीज हैं। बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, जैसे ही Rajiv Gandhi Foundation पर देखिए ये फैसला यहां पर निकलकर सामने आया था, कदम यहां पर सरकार की ओर से उठाया गया, तो उसके बाद ये आरोप लगाए गए हैं संबित पात्रा की ओर से।
Partner organisations and donor year 2005 to 2006, ये Rajiv Gandhi Foundation का है। इसमें आप देख सकते हैं जो डोनर्स लिस्ट है उसमें government of People's Republic of China, government of People's Republic of China. आप जरा सोच के देखिए, यूपीए की सरकार चल रही है, केंद्र में सरकार को रिमोट कंट्रोल से सोनिया जी और राहुल जी कंट्रोल करते हैं और चलाते हैं। रिमोट कंट्रोल की चेयरपर्सन भी sonia gandhi है सरकार की, और वहां जो Rajiv Gandhi Foundation है उसके भी चेयरपर्सन sonia gandhi है। और किस प्रकार से sonia gandhi जी जिस Rajiv Gandhi Foundation की चेयरपर्सन है उसमें करोड़ों रुपए चीन की सरकार से बतौर डोनेशन sonia gandhi ले रही हैं। और केवल चीन की सरकार से ही नहीं, ये डोनेशन एम्बेसी ऑफ चाइना से भी लिया गया था। ये अपने आप में बहुत घृणित विषय है। रह रहकर rahul gandhi जी ने चीन के ऊपर बहुत सारे सवाल पूछे थे, मगर भारतीय जनता पार्टी ने भी जवाब दिया था कि जब चीन और भारत के बीच में स्टैंड ऑफ हुआ था डोकलाम का, तो उस समय चीनी तंबू के नीचे, चाइनीज टेंट के नीचे जिस प्रकार से पूरा का पूरा गांधी कुनबा पकड़ा गया था, रंगे हाथ पकड़ा गया था, ये हम सबने देखा था। तो आज देश की जनता धन्यवाद देती है कि जो अध्यक्षा, उस समय वो कांग्रेस की अध्यक्षा भी थी sonia gandhi, और जो एनजीओ की अध्यक्षा चीन से पैसा लेती थी, आज उस एनजीओ के ऊपर अंकुश लगाने का काम इस सरकार ने किया है। कि prime minister national relief fund जो 1948 में बना था, इस रिलीफ फंड का मुख्य उद्देश्य जो नेचुरल कैलामिटी में जो लोग पीड़ित होते हैं उन विक्टिम्स के लिए जो जनसाधारण पैसा देती है, कैसे इन विक्टिम्स को, इन पीड़ितों को सहायता मुहैया किया जाए, यह मुख्य उद्देश्य prime minister national relief fund का होता है।
मगर आपको जान के दुख होगा कि एक बहुत बड़ा इसकी जो रकम है, यह रकम Rajiv Gandhi Foundation को भी डोनेशन और गिफ्ट के रूप में जाता था। डॉक्टर मनमोहन सिंह ने, तत्कालीन प्रधानमंत्री ने पार्लियामेंट के पटल पर खड़े होकर उस समय लगभग 100 करोड़ का एक पैकेज घोषित किया था जो Rajiv Gandhi Foundation को जाना था। केवल इतना ही नहीं, seven ministries, government departments including MHA और 11 पीएसयू जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स थी, उन्होंने आरजीएफ को 2005 और 2013 के बीच में डोनेट किया था। यह भी फहरिस्त हम आपको दिखा सकते हैं। ये वो कंपनियां और ये वो मिनिस्ट्री हैं जिन्होंने सोनिया जी की अध्यक्षता में जो एनजीओ चल रही थी, उस एनजीओ को पैसा देने का काम किया।
तो।